जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल वंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।
कुछ नशा तिरंगे की आन का है, कुछ नशा मातृभूमि के मान का है। हम लहराएंगे हर जगह इस तिरंगे को, ये नशा हिंदुस्तान की शान का है। नमस्कार, अपना रेडियो छियानवे पॉइंट नौ एफ एम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता शर्मा। दोस्तों, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ये वो दिन था जिस दिन भारत देश को आजादी मिली थी और इस आजादी को साल दो हज़ार बाईस में पूरे पचहत्तर साल हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले पचहत्तर हफ्तों का हम मना रहे हैं आजादी का अमृत महोत्सव। As the nation celebrates आजादी का अमृत महोत्सव, let us sing the national anthem और उसे upload करिए राष्ट्रगान डॉट इन पर। क्योंकि अब ये देश हमारा है तो इस जश्न में होना चाहिए ना हम सबको शामिल। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि भारत सरकार की इस मुहिम के अंतर्गत आप किस तरह से इसमें हिस्सा ले सकते हैं। और इस विषय पर पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ रहे हैं आई ए एस रोहित कुमार सिंह, जो कि केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव के पद पर तैनात हैं। रोहित कुमार जी, सबसे पहले तो स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार।
सर, राष्ट्रगान डॉट इन इसके बारे में तो हम बात करेंगे ही, लेकिन सबसे पहले जो आजादी का अमृत महोत्सव है उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, आजादी का अमृत महोत्सव भारत की स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष पूरे होने पर पूरे देश में मनाया जा रहा है। यह पूरी गवर्नमेंट के साथ साथ पूरे देश का इनिशिएटिव है। इसमें जो प्लान है वो ये है कि भारत की जो रिच संस्कृति और जो इतिहास है उसको सेलिब्रेट करने के साथ साथ जो इंडिया टू पॉइंट ज़ीरो है, भारत आगे कैसा होना चाहिए, इसमें हमारे नागरिक क्या सोचते हैं, जनता क्या सोचती है, उसको भी शोकेस किया जाए। तो इसके दो डिस्टिंक्ट कंपोनेंट हैं, to celebrate our rich cultural heritage in past and also to seek what our people aspire India to be, let's say in two thousand forty-seven, which is hundred years from now, from independence.
ji जी तो सर, अलग अलग तरीके से जो ये महोत्सव है इसकी तैयारियां चल रही हैं, जिसमें से एक है राष्ट्रगान गाकर के upload करना एक साइट पर। तो राष्ट्रगान डॉट इन सबसे पहले क्या है और इसमें कैसे भागीदार बना जा सकता है?
देखिए, राष्ट्रगान डॉट इन हमने इसके लिए पोर्टल क्रिएट कराया है, जिसमें कोई भी व्यक्ति अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप या आईपैड या इस तरह की किसी भी डिवाइस से राष्ट्रगान डॉट इन पर जाएगा तो उसके सामने एक प्रॉम्प्ट आएगा कि आप खड़े होकर राष्ट्रगान गाएं और उसमें एक upload का बटन आएगा, उससे upload किया जा सकता है। तो ये राष्ट्रगान अपने आप हमारे पोर्टल पर upload हो जाएगा और उसके बाद अगर आप चाहें तो एक छोटा सा ई सर्टिफिकेट भी ऑटोमेटिकली उपलब्ध हो जाएगा कि आपने राष्ट्रगान गाकर इस पे पोर्टल पे upload कर दिया है। तो बहुत ही सिंपल सी प्रक्रिया है। इसके पीछे जो उद्देश्य है वो यही है कि हमें अपने जो हमारी इतनी बढ़िया प्यारी सी NationalAnthem है, उसका जो गौरव है, we have to reaffirm our pride in that and we want कि एन मास अगर सारे लोग करें तो एक जो एकीकृत भावना है, सबके एक साथ होने की भावना, वो भी आ जाएगी। और हम पंद्रह अगस्त को जब माननीय प्रधानमंत्री जी लाल किले से अपना भाषण दे रहे होंगे, उस समय इसको मर्ज करके लाइव भी दिखाएंगे पीछे से कि इतने लोग साथ साथ ये राष्ट्रगान के लिए आपको देश को समर्पित कर रहे हैं।
तो सर, जिसको अगर कोई जानकारी लेनी है, वो अगर किसी को नहीं पता तो इसके लिए कोई जानकारी उपलब्ध है कहीं पर कि कैसे upload होगा या कैसे कर सकते हैं?
हमने सारे स्कूलों और अन्य संस्थाओं को लिखा है, सारे हम प्रयास कर रहे हैं कि इसका व्यापक प्रचार प्रसार हो। चूंकि आजादी का जो अमृत महोत्सव है उसकी पूरी परिकल्पना यह है कि बहुत ज्यादा इस पे फिजूल खर्ची ना की जाए, तो हम बहुत अनावश्यक विज्ञापन इत्यादि से अभी परहेज कर रहे हैं। पर अभी जैसे एक दो दिन के भीतर एक एस एम एस सबको चला जाएगा और लगभग करोड़ों लोगों को, तो उससे भी लोगों को रीच करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त Amrit Mahotsav dot N I C dot in हमारी वेबसाइट है, तो उस पर भी इसका एक लिंक है। और जितनी गवर्नमेंट की वेबसाइट्स हैं हमने सबसे अनुरोध किया है, काफी ने कर भी दिया है कि इसका एक लिंक प्रोवाइड करें। तो जितना भी हमारे सामर्थ्य में व्यापक प्रचार प्रसार की व्यवस्था हो सकती है वो हम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं।
जी, देशभक्ति से ओत प्रोत कर देने वाली एक मुहिम है और अगर किसी को प्लेटफॉर्म चाहिए तो वो प्लेटफॉर्म भी इस साइट के थ्रू मिल रहा है। तो सर, क्या इसमें एंट्री करने के लिए या यहाँ पर आने के लिए क्या कोई एज लिमिट भी है या कोई भी किसी भी एज का व्यक्ति?
नहीं नहीं, कोई कोई एज लिमिट नहीं है। हम तो ज्यादा से ज्यादा ये पूरे भारत का राष्ट्रगीत है, भी एजेस, स्कूलों में, स्पोर्ट्स में, थिएटर्स में, हर जगह लोग इसको गाते हैं और गौरवान्वित महसूस करते हैं। कई बार तो जैसे मैं ही जब इसको गाता हूँ तो आंखें नम हो जाती हैं, तो ऐसा मैं जानता हूँ कि बहुत सारे लोगों के साथ होता होगा, ऐसा मेरा मानना है। इसका एक ही उद्देश्य है कि हम अपने आप को पुनः राष्ट्रगान के गाकर गौरवान्वित करें और भारत का नागरिक होने में गर्व करें।
और इसको एक एफर्म रीअफर्म करने का हमने तरीका ढूंढा है। आशा है कि इसमें हमें सक्सेस प्राप्त होगी।
तो क्या सर इस साइट पर upload करने के लिए भी कोई समय सीमा है, कब तक वीडियोस जो हैं वो upload की जा सकती हैं?
तो हमने ये किया कि जब भारत को मध्यरात्रि में आजादी मिली थी चौदह अगस्त और पंद्रह अगस्त की मध्यरात्रि को, तो तब तक upload करने का रखा है। अभी भी काफी संख्या में लोगों ने ऑलरेडी upload कर दिया है और मेरा आपके माध्यम से सभी से निवेदन है कि इस पुनीत कार्य में अपना भी योगदान दें और ताकि ज्यादा से ज्यादा, हमने एक और फैसला लिया है कि जो अच्छे या क्रिएटिव लोग इसमें वीडियोस आएंगे या बहुत अच्छा किसी ने इसका गायन जो करेगा उसको हम एक कलेक्ट करके एडिट करके उसको अलग से जो अन्य प्रचार माध्यम है दूरदर्शन इत्यादि उस पर एक गीत बनाकर उसमें भी दिखाएंगे। तो जो लोग इसमें अच्छा प्रयास करेंगे उनको इंसेंटिवाइज करने के भी तरीके हम कुछ ढूंढ लिए हैं, कुछ अभी भी वर्क ऑन प्रोग्रेस।
तो क्रिएटिविटी की आपने बात कही, लोग क्रिएटिव होकर अपना राष्ट्रगान गा सकते हैं, मीन्स अपने ड्रेस कोड के हिसाब से, अपने मेकअप के हिसाब से, जो भी क्रिएटिविटी वो डालना चाहें वो डल सकती है इसमें।
जी बिल्कुल, जी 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 बिल्कुल
तो सर सभी के लिए एक्सेस है ये साइट, क्या कोई टाइमिंग भी है कि जिसके बीच में ही upload हो सकता है?
बिल्कुल। नहीं, सभी के लिए चौबीस घंटे उपलब्ध है, पर चूंकि हमें पंद्रह अगस्त को दिखाना है या चौदह अगस्त की मध्यरात्रि तक लोग कर दें तो अच्छा रहेगा, हमारे लिए भी सहूलियत होगी।
हम्म तो युवाओं में काफी जोश है सर इस चीज को लेकर, इस मुहिम को लेकर, तो क्या कोई एक से अधिक बार भी हिस्सा ले सकता है?
बिल्कुल, एक से अधिक बार भी हिस्सा ले सकते हैं। राष्ट्रगान तो सबके लिए अच्छी बात है, राष्ट्रगान गाना, और एक से अधिक बार भी हिस्सा ले सकते हैं, बिल्कुल, क्यों नहीं।
तो सर मैं आपसे अनुरोध करूंगी कि एक बार आप हमारे सुनने वालों को बताएं कि कितनी अवधि का ये video हो सकता है, कौन सी साइट है और आखिरी तारीख क्या है।
तो ये जो साइट है ये W W W dot Rashtragaan dot I N है। राष्ट्रगान में जी के बाद दो ए है, जी डबल ए एन और dot I N, I N is for India जो हमारा डोमेन नेम है। और इस पे जाके ये जब आप इस पे जैसे ही जाएंगे ये आपको प्रॉम्प्ट करेगा गाने के लिए और पीछे एक धुन भी बजती रहेगी ताकि आपको जो इसकी समय सीमा है बावन सेकंड की उसके तहत ही गाए। और इसमें एक फ्रेम भी आएगा तो आप अपना चेहरा उस फ्रेम में लगा सकते हैं ताकि वो video एकदम बीच में आपके चेहरा दिखाई दे। और चौदह अगस्त की मध्यरात्रि तक गा सकते हैं और इसको कभी भी गा सकते हैं। और मेरा आपके माध्यम से पुनः सभी से करबद्ध निवेदन है कि ज्यादा से ज्यादा संख्या में इसमें भाग ले ताकि हमारे देश को गौरवान्वित कर सके।
सरकार ने सभी को एक माध्यम दिया है इस मुहिम में जुड़ने के लिए। आपने अपना वक्त हमें दिया रोहित सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you for calling me to your channel.
तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब भी हम अपने राष्ट्र और उससे जुड़ी बात करते हैं तो हमें ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि जिस आजादी को मिलने में भारत ने अपने कई वीरों को खोया, पंद्रह अगस्त का दिन हमारे लिए गौरव का दिन है। आजादी का अमृत महोत्सव, जिसमें आजादी की ऊर्जा का अमृत है, स्वाधीनता सेनानियों से प्रेरणा का अवसर, नई ऊर्जा और संकल्पों का उत्सव, राष्ट्र के जागरण का। तो मैंने तो राष्ट्रगान गाकर upload कर दिया, आपने नहीं किया तो जल्दी जाइए और upload करिए राष्ट्रगान डॉट इन पर। अब कविता शर्मा को दीजिए अनुमति। सुनते रहिए अपना रेडियो छियानवे पॉइंट नौ एफ एम। नमस्कार।
मेरी ख्वाहिशें, मेरे अरमान, मेरा बस यही सपना, जिंदगी में हर कोई समझे हम सफर मुझे अपना, अपना, बस अपना।
अपना रेडियो छियानवे पॉइंट नौ एफ एम।
अपना, बस अपना।